हेलो फ्रेंज आज मैं आपको 2015 की Will You Be There? ये एक time travel love story explain करने वालो हूँ इस movie की storyline बताना ये एक spoiler हो सकता है तो इस तरह डारेक स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारा main character Sue हमें दिखता है ये एक जंगलो में होता है यहाँ के जो सब अदिवासी लोग है चोटी सी लड़की होती है ये लड़की बहुत ही चोटी सी है और इसे medical help की जरूरत है इसलिए बुड़ा आदमी इसे रुकने के लिए बोल रहा होता है Sue helicopter में बैठता है पर फिर अपना mind change कर लेता है और इस चोटी सी लड़की को help करने के लिए वह रुक जाता है ये जो चोटी लड़की होती है इसके lips abnormal होती है ये बुड़ा आदमी फिर कहता है कि ये लड़की मुझे जंगलों में मिली थी अगर मैं इसके care नहीं रखता तो ये मर जाती वो सू को thank you कहे रहा होता है कि उसने इस लड़की की help की है ये old man सू को पोचता है कि क्या इसी कुछ चीज है जो तुम life में करना चाते हो सू कहता है कि मुझे किसी को देखना है इसके लिए मैं wait नहीं कर सकता ये old आदमी फिर उसे एक bottle देता है इस bottle में बहुत सारी गुलिया होती है इसके बाद next day में हमें young sue दिखाया गया है ये एक dolphin की शो में आयो होता है इस dolphins की जो instructor होती है ये इसकी girlfriend होती है इसका नाम योना है ये शो देखते ही देखते ही सो जाता है जब ये शो खतम हो जाता है तो ये ओना इस पर चीड़ी होती है क्योंकि ये सो गया था ये इससे sorry कहता है पर ये दोनों train में ज़रा दूर ही बेटते है जब ये पाक में उतरते है तो एक दूसरे से पास हो आ जाते है sue का हाथ ज़रा hurt हो गया था तो इसे मलम पट्टी वो करती है ये कल ही हुआ था तो वो उसे कहती है कि तुमें ज़रा careful रहना चाहिए तुम सरजन होने वाले हो तुमारे हाथ बहुत ही important होते है sue कहता है कि कितनी time तक हम एक दूसरे से अलग थे ये एक ही minute के लिए अलग थे पर इनको ये बहुत ही ज़ादा लगता है sue कहता है कि मैंने तुमें बहुत मिस किया ये केकर फिर एक दूसरे को ही हग करते है sue और yona ये अलग अलग cities में रहते है sue उसे मिलने के लिए आया था अब ये जाने वाला है जब yona उसे station पर छोड़ने के लिए आती है तो yona उसे कहती है कि मैं तुमारे बच्चे की माँ बनना चाहती हो sue ज़रा uncomfortable हो जाता है वो कहता है कि जब मैं बहुत जाओंगा तब मैं तुमें कॉल करूँगा yona हमने जॉब पर होती है चोटे बच्चों ने डॉल्फिन्स के लिए एक gift छोड़ा होता है चोटे बच्चे कार्टों देखते हैं तो होने लगता है dogs और डॉल्फिन ये नो दोनो friends से तो यहाँ छोटा सा एक dog वो छोड़ कर जाते है योना जब इस dog को देखते है तो इसे बहुत ही cute लगता है Nixon में देखता है कि योन्ग सू स्टेशन पर उतर गया है और योना को call कर रहा है उसके side में ही एक आदमी होता है और एक खास रहा होता है यह जो है, है old सू है योन्ग सू फिर इसके help करने के लिए जाता है उसे पुछता है, क्या तुम ठीक हो? जब old सू यंग सू को देखता है तो अचमेज हो जाता है उसे बिलियू नहीं हो पाता कि यह सा कैसे हो सकता है old सू उसका नाम पुछता है जब इनाम बता देता है तो old सू कहता है, कि मेरा भी यही नाम है यंग सू अब ज़रा uncomfortable हो जाता है ओल्ड सू को बहुत ही खासी आने लग जाती है यंग सू अपना रुमाल असे देता है ओल्ड सू वहाँ से भागते भागते चला जाता है और ट्वालेट में आ जाता है यह जो रुमाल था, यह योना ने उसे दिया था यंग सू को यह रुमाल वापस चाहिए तो ट्वालेट तक जाता है पर वहाँ पर कोई भी नहीं होता अब डारेटली ओल्ड सू फ्लाइट में है यह हमें दिखता है यह टाइम ट्राइवल करकर उसके पास में चला गया था इसके एड़ से 30 years पहले हो चला गया था यह समझ नहीं पाता कि यह हुआ क्या था नेकस दिन जब अपने हॉस्पिटल पहुचता है तो वंडर करता है क्यों से इतनी खासी क्यों आ रहे थी सिटिस्कैन महुआता है उसके एक कलिक होती है जो उसकी बेस्ट्रेंड होती है वो कहता है कि एक बार इसे देख लो कितना टाइम इसके पास बचा है वो मुझे बता हूँ यह कहती है कि सिटिस्कैन है तो अब इसके पास जीने के लिए सिटिस्कैन है अब next scene में हमें also टेहो के साथ बेटा हुआ है ये दिखता है ये बीच पर आये हुए होते है जो भी उसके साथ सब हुआ था ये उसे बताता है टेहो उसे कहता है कि तुम hallucinate कर रहे होंगे इसी किसी की भी गोली तुमें नहीं लेनी चाहिए यानि कि ओल मैन ने इसी गोली दी होगी अब next scene में हम 30 years back आ जाते है और यहां Su और टेहो दीखते है ये दोनों अब यंग है Su टेहो को कहता है कि योना से मैं कल मिला था तो उसे मुझसे बेबी चाहिए ये बहुत ही stress में होता है टेहो उसे कहता है कि तुम्हारे relationship बहुत ही अच्छी है साथ साल गुजर चु से बज़ता है टेहों से कहता है कि तुम्हारा कोई old passion होगा जादा कुछ worry मत करो अब हम फिर से ओल सू दिखाया गया है ये घर आता है वो इसके बेटी काई से call आता है इसकी बेटी इसे call पर खेती है कि अच्छे से खाना अगरा खाओ ओल सू जो होता है वो अपना खयाल कुछ भी खाना काता है अनली lifestyle जीता है ओल सू को फोर्म पर किसी आतमी की आवाज आती है तो उसके लिए जारा concern होता है इसकी बेटी कहती है या अगर तुम ऐसे करोगी तुम्हें फोन रख दूंगी फिर ये दोनों बाते करने लग जाते है ये फोन जब चल रहा होता है तो ये ओल्ड सू को और भी खासी आने लग जाती है ये फिर फोन रख देता है अपनी डॉटर को कुछ भी उसे बताना नहीं होता रात में फिर से उस ओल्ड मैन ने उसे जो गोलिया दी थी ये वो देखता है ये अपने आप से कहता है कि वो इसे फिर मरने वाला हूँ इस फिर सू को वो देना चाती है सू कहता है कि मुझे पता नहीं कि इसका खवायर में कैसे रखो ये बहुत भी दूर से आई होती है और फिर से इसे जाना होता है सिरf पांच मिलिट के लिए आती है शू भी नहीं कर पाता कि इसे सिर aquí पापी देने के लिए वो आई थी जाते- जाते हो ना कहकर जाती है कि एनिमल्स और चोटे बाच्चे यह बहुत जादा सेम होते हैं तुम अगर इसका ख्याल रख सकते हो तुम हमारे बेबी का भी ख्याल रखोगे इसका तुम अच्छे से ख्याल रखना यंग्सू फिर इस पपीब को घर पर लेकर आता है इसे पोट यंग्सू इस पर बिलिव नहीं करता है उसे अपना आईडी कार्ट पुछता है यह आईडी कार्ट जब यंग्सू देखता है तो इस पर डेट 2008 की हुथी है यह उसे कहता है कि मेरे साथ मजाक मत करो यहां से तुम निकल जाओ यह जब वे बोलता है तब यंग्सू का पप यंग्सू कैता है कि जो भी तुम मुझे बात कर रहे हो यह मुझे कुछ भी समझ में नहीं आरहा है तुमने किसी को भी नहीं बता है वो फिर उसके सर पर जो निशान है वो दिखाता है वो कहता है कि फादर हमें मारते थे फादर के मार से हमें ये चोड लग गई थी हमने इसे हमेशा से छुपाया है क्योंकि अगर मदर को पता चलता तो उसे बहुत ही बुरा लगता मदर को हम एक तरह से प्रोटेक्ट करें है ये समझ कर हमने स्काप छुपा दिया था ये यंगसू चीर जाता है और पूछता है तो इमों उसे क्या चाहिए वोल्सू कहता है कि मुझे सिर्फ उसे देखना है योना को नाम वा लेता है तब ही इससे खासी आने लग जाती है वोल्सू वहाँ से भाग जाता है और फिर से प्रेजेंट में अपने बात्रूम में आ जाता है यंगसू फिर भागता है और भागते भागते अपने फ्रेंड टेहो के पास आ जाता है उसे जो सब हुआ है ये उससे कहता है कहता है कि योना के बारे में भी इससी पता है योना डेंचर में हो सकती है टेहो अपने girlfriend के साथ होता है पर इसके साथ इसे police station में आना पड़ता है police station में आने के बाद एक lighter वो टेहो को देता है यह जो lighter है और प्रेसों छोड़ कर गया था यह उसे कहता है किसे fingerprints तुम match करा हो इसके confirm करना होता है कि यह दोना same ही है ठेव कहता है कि जैसे movies में दिखाते है इतना easy नहीं होता फिर वो उसका अच्छा friend है इसके लिए उसे help करने वाला होता है और जब रात में घर पहुचता है तो वो figure out करता है कितने समय तक वो उस past में रह सकता है वो 20 minutes तक वाहर रह सकता है उसे अब पता चल जाता है इसके पास जो गुलिया होती है यह भी कम ही होती है यानि कि 10 बार ही यह past में जा सकता है और सू अंडर करता है कि गुलिया किस तरह की है वो lab में इसका थोटा से sample भेजता है पर यह organic की होती है इसमें कुछ भी medicine या hallucinate वो कर रहा है इसा कुछ भी नहीं है यह अंग सू फिर योना को call करता है उसे सावदान रहने के लिए के लिए कहता है जो fingerprint से result है वो वापस आ चुके है टेव से कहता है कि इस पर सिब तुमारे ही fingerprint से किसे और के नहीं है अब यह confirm हो जाता है यह ओल्ड सू वह साचोच में आया था यह अंग सू फिर से ओल्ड सू से मिलना चाता है उसे मिल से के इसका कोई भी way उसे मालूम नहीं है तो अपने arm पर वो एक tattoo बन वाता है इसमें फिर से वापस आ जाओ यह लिखा होगा होता है ओल्ड सू जब अपने office में आता है तब उसे वो गोलिया मिलने पाती वो कच्रे में चली कई है ऐसा उसे लगता है कच्रे के गाड़ी के पास वो भागता है सब कच्रा वो निकालता है फिर भी उसे कही भी नहीं मिलती जब फिर से अपने office में आता है तो वो जरा नीचे ही गिर गई होती है यह फिर जेन के सास लेता है और काउच पर बेटता है अपने हाथ पर उसका आटेंशन जाता है इसमें जो यंग सुने टाटू बनवाया था इस पर आ चुका है आज ओल्डशो के बेटी उसे मिलने के लिए आयू होती है इससे लेने के लिए हो जाता है ओल्टव अपने बेटी के साथ वैकेशन लेना चाता है पर इसके डॉक्टर से गयती कि मुझे पता है कि यह पॉसिबल नहीं है ओल्टव डॉक्टर होता है वो ठीक से बात की है, जला गया था, इसके लिए बहुत सारे बलून्स, वगरा उसके बास लेकर आता है, यह उना की पास आकर गहता है, वो जंगल में चल जाते है, फिर ये दोनों इंटिमेट होने के लिए अपने रूम पर आ जाते हैं, इसके बाद फिर से हमें और सु यह भी डॉक्टर होने वाली है, जब यह डिनर के लिए बैठते हैं, तो ओल्ड सू से कहता है, कि तुम्हें अपने हायर एजूकेशन के लिए अमेरिका जाना चाहिए, वहाँ बहुत ही अच्छे मेडिकल स्कूल से, और तुम्हारी मदर भी वहा है, इसकी डॉक्टर हों से क कहती है, कि क्यों तुम मुझे भेजना चाहते हो, या तुम्हारी कोई गल्फेंड है, या कुछ बुरा होने वाला है, उसे पता होता है, कि इसके फादर को लंग कैंसर है, यह फिर घर से निकल जाती है, ओल्ड सू भी इसे ढूंडे ढूंडे एक जगा पर आ जाता है, यह योना के डॉल्फिन के शोव में मिलते है, या अंग सू खीरियस होता है, यह तुम्हारा वक्त कैसा है, वो ओल्ड सू कहता है, कि सब टेक्नलोजी जारा एडवांस हो चुगी है, फिर भी जाधा कुछ ने बितला, मुझे कभी-कभी लगता है, कि पुरानी दिन ही अच्छ है, ओल्ड सू को योना का देखना था, तो आगे जाता है, और उसे देख लेता है, वहां से जा रहा होता है, तो यंग सू उसे रोख लेता है, उसे पूछता है, क्यों तुम योना से मिलने वाले थे, क्या वो फ्यूचर में नहीं है, ओल्ड सू से बता नहीं रहा होता, य यंग सू उसे दिल भर के देखता है अगर हो मर गई तो क्या होगा यह सब वो वंडर करता है यह उसके बिना रह नहीं सकेगा ओल्ड सू अपने घर पर गाना सुन रहा होता है इसके जो डिस्क को दिये इस पर कुछ लिखा होता है मदर का अलबम उसे देखना है एक मैसेज यंग सू ने उझे बेचा हो होता है जब यह अलबम देखता है तो उसमें एक लेटर होता है इसमें लिखा होता है कि तुमने मुझे ऐसी निज दी उसके बाद तुम गायव हो गए तो यह फिर से वापस आना पड़ेगा अगर तुम नहीं आये तुम्हारे लाइफ में बरबाद कर दूँगा अब नेक्सिन बेबस्टॉप पर यंग सू होता है उसे ओल्ड सू मिलने के लिए आता है उसे अभी भी बिलिवने हो रहा था कि योना मरने वाली है यंग सू से पूचता है कि कैसे हैं मरी थी ओल्सू कहता है कि तुम्हारे वज़े से मरी थी तुमने उसे सही सा टाइम नहीं दिया तुमने उसे इग्नॉर किया इसलिए यह सब हुआ है यंग सू से कहता है कि मैं केरफुल रहूंगा हम दोनों मिलकर इसे बचा सकते है मुझे बता हो कि क्या करना है Also कहता है कि हम यह नहीं कर सकते है हम पास्चेंज नहीं कर सकते है और हमाई जो मुमेंट है वो तो हम नहीं बदल सकते है Also की बेटी है पूरी लाइफ उसकी इसके बाद थी ये अगर past change कर देगा तो उसके बेटी born नहीं होगी पर अपनी बेटी से world में सबसे ज़्यादा वो प्यार करता है इसलिए वो ये नहीं कर सकता यंगसु ये सब accept नहीं कर पा रहा होता ओल्सु फिरो से बुझता है तुम योना के लिए क्या कर सकते हो यंगसु कहता है कि मेरे life पूरे में उसके लिए दे सकता हो वोल्सु फिरो से बोलता है क्या तुम योना की life से चले जा सकते हो यह एक way है कि योना भी जिन्दा रहेगी और हमारी बेटी भी जिन्दा रहेगी अब यही एक वे है तो यंग सू भी इसके लिए मान जाता है वोल सू से कहता है कि अब तुम्हें उससे ब्रेक अप करना है जब यंग सू और योना घर पर आते हैं तो योना उससे कहती है कि हमारे बेटी का नाम हम सुआ रख सकते हैं यह दोनों के नेम का मिलन होता है यंग सू इसी जी भर कर देख लेता है इसके बाद नेक सीन में हमें देखता है यंग सू हास्पिटल में उसके फादर जो है अब एडमिट वहा है इसके फादर मरने वाले है इसके फादर से मिलने जब वो जाता है तब ही उसके फादर इसकी मदर को गालिया देते हैं कहते हैं कि उसने मुझ पर चीट किया था इसलिए इसके फादर उसकी मदर को माते थे यंगसु कहता है कि पहले तुमने उस पर चीट किया था यंगसु फिर वहाँ से चला जाता है और फोन लगाता है योना उसे मिलने के लिए आने वाली होती है दो मेहने गुजर चुके है पर वो मिले नहीं थे उसे तीन दिनों के लिए चुटी मिली है तो उसे मिलने के लिए आ रही होती है ओल्ट सू से कहता है कि अगर तुम्हें योना को बचाना है तो एक call करकर उसे यहाँ बुलाना पड़ेगा जो पहला बास था जब यंग सू ओल्ड सू से नहीं मिला था तब यंग सू ने योना को बता दिया था कि उसे नहीं आना है योना ने फादर के बारे में उसे बताने के लिए वो uncomfortable था इसलिए उसने तब उसे आने के लिए मना कर दिया था पर अब वोल्ड सू से कहता है कि उसे अब तुम्हें यहाँ बुलाना है अगर योना नहीं आती तो उसका accident हो जाता जिस dolphin को ट्रेंड कर दी थी यह बीमार पड़ चुका था जब इस dolphin को बचाने के लिए वो आ गई तो इसका accident हो गए यह मर गई अब जो यह यंग सू की पास आने वाली है तो यह बच जाएगे यंग सू यह call कर देता है और असी यही बुला लेता है जो newspaper में headlines हो थी है यह भी बदा जाती है यानि कि योना की life इसने save कर ली है योना जब वहा थी है तो अपने फादर से इसे मिलवाता है उसके फादर कैसे थे यह सब वो से कहता है यह फिर योना से कहता है अब तुम मुझे अनवे करने लग गई हो जब से तुमने मुझे कहा है वो तुम मैं बच्चे चाहिए तब से मेरा mind change हो गया है मुझे कभी बच्चे नहीं चाहिए थे उससे वो बहुत हाचली ब्रेक अप करके वहाँ से चला जाता है यंग्सू के फादर भी मर जाते है यंग्सू के फादर की funeral पे ओल्ड सु भी आता है यंग्सू इस पर बहुत ही जट जाता है उससे कहता है कि मेरी पूरी life तुने वर्बात कर दी है मैं उसके बिना नहीं जी सकता वो अल्ड सु कहता है कि मैंने भी 30 years उसके बिना जी है वो अल्ड सु फिर वहाँ से चला जाता है यंग्सू का फ्रेंड टेहो भी वहाँ आता है उससे सहाया देने की कोशिश करता है पर वो उससे दूर कर देता है उससे कहता है कि मुझे किसी की भी ज़रुरत नहीं है इनकी फ्रेंड शीप यहाँ तूट जाती है जब यंग्सू फिर से future में जाता है और फ्रेंड से मिलने जाता है तो टेहो उसे पहचान नहीं पाता टेहो उसे कहता है कि तुम कैसे समझ सकते हो कि तुम ऐसे मुझे मिलने आओगे और मैं तुम फ्रेंड बना लूँगा योना और उसके जो भी सब फोटोग्राप्स होते हैं यो उसने उसे बेज़े होते हैं इसमें लिखा होता है यो तुम और एक चांस देना चाती हूँ एक लोकीशन वो पता दी है और अगर वो वहाँ चला गया तो इन दोनों के रिलेशनशिप फिर से अच्छी हो सकती है ओल्ड़ू को समझ में नहाता कि ये हो क्या रहा है बातों बातों में ओल्ड़ू अपने डॉटर का नाम लेता है टेहो को उसके बारे में कुछ भी पता नहीं होता यानि कि अगर यंग्सू योना से मिल गया तो इसके डॉटर भी अब होने नहीं वाली ओल्ड़ू अपने डॉटर की इमेज़ेस देखता है तो वो फेड होने लग जाती है यंग्सू भाग भाग कर योना के बास जाता है ये रस्ते के दुसरे साइट पर होती है इससे मिलने के लिए वो आ रही होती है तब है इसका एक्सेटन्ट हो जाता है ओल्ड़ू की जो सब फोटोग्राप्स थी यानों उसकी बेटी वेगरा वो फिर से वापस आ जाते है ओल्ड़ू अवे फिगर आउट नहीं कर पाता ये इंटरनेट पर योना को साच करता है ये कार एक्सेटन्ट में मर गई थी ये उसे पता चलता है ये फिर होस्पिटल में आता है इसके फाइल वा देखता है इस फाइल में लिखा होता है कि उसके ब्रेन में ब्लड क्लॉट थी अगर जल्दी पता चल जाती तो योना बच सकती थी अभी डिसाइड कर लेता है कि योना कुछ से बचाना है ये टाइम ट्राइवल करकर फिर से यंग सू के पास आजाता है उसे सब को जो बताता है कि वो कुलाट हमें निकालनी पड़ेगी यंग सू अपने फ्रेंड से मदद लेता है ओल्सू इस पर ऑपरेशन करता है यंग सू कहता है कि मेरा लास्ट ऑपरेशन योना पर ही था इसके लिए बहुत ही सैटिस्वाइंग होता है जब हॉस्पिटल के स्टाप को पता चलता है कि यहाँ कुछ तो गडबर होती है यह वहाँ आते है यंग सू ओल्सू इस दर्वाजा आप बन कर लेते है यह उपरेशन वो कर लेते है और ओल्सू फिर से अपने फ्यूचर में चला जाता है ओल्सू अब हमें हॉस्पिटल में दिखाए गया है जब यह पास से वापस आया था तब तीन दीन तक सौया हुआ था उसकी बेटी उसे देखने के लिए आई हुई होती है ओल्सू फिर योना का पता निकालता है योना अभी भी जिन्दा है और वो भी अब ओल्ड बन चुकी है यह भी अब नए जो इंस्ट्रक्टर बनने वाले है इनको गाइड करती है योना जिस बीच पर होती है इस बीच पर वो चला जाता है उसे देखने के लिए उसे पास आता है उसे देखता है और वो अपना मूँ फेर लेता है योना को पता नहीं चलने देता कि उसे मिलने के लिए वो आया था योना के accident के बाद वो लंगडा कर चलती है जब ओल्सू यंग्सू से face up मिलने के लिए आता है तो यंग्सू से पुछता है कि क्या योना ठीक है ओल्सू से कहता है कि कोई भी problem नहीं है वो जिन्दा है यही important है यंग्सू ओल्सू से पुछता है कि हमारी life के जो story है क्या इसमें happy ending है ओल्सू कहता है कि ending important नहीं है हमारी जो story है, हमारी जो moment है यही important है अपनी life तुम अच्छी तरीके से जीओ यह kekker वो उसे कहता है कि अब हम last time मिलेंगे हम फिर से नहीं मिलने वाले ओल्सू इसे कहकर जाता है कि 10 साल बात तुम conference में जाओगे तुम्हें एक लड़की वहाँ मिलेगी उससे तुम बात कर लेना यही तुम्हारी बेटी की मदर है अब हमें एक conference भी दिखती है और इस लड़की से मिल चुका है यह भी हम दिखता है थोटे दिन बात इसे न्यूज मिलती है कि वो pregnant है और उसे बेटी हो जाती है यंग सू की बेटी की responsibility इसकी मदर नहीं लेती तो यंग सू अपनी बेटी को अपने घर पर लेकर आता है बचपन से लेकर अब वो बड़ी हो चुकी है तो सारे moments हमें अभी यहाद दिखाया जाते है अब मैं ओल्सू दिखाया जाता है और अपने डॉटर के साथ vacation के लिए आया हुआ है यह दोनों लेक के पास बेटे हुए है ओल्सू से कहता है कि मैं अच्छा डैड नहीं था मैं बहुत ही clumsy था तो उसकी डॉटरों से कहती है कि मैं भी कुछ अच्छी डॉटर नहीं थी मैंने भी तुम्हें बहुत तंग किया है वो अपने फादर को कहती है बहुत ही लगी थी कि मुझे तुम्हारे जैसे फादर मिले थे यह अपने डैड से पुछती है कि अगर मैं तुम मिस करूं तो मैं क्या करूंगी Also से कहता है कि अगर तुम किसी को मिस करी हो तो उसकी अच्छी memories जात करना तो memories के सारी जी सकती हो Also रोने लग जाता है उसकी daughter को पिर रोना आ जाता है अब सहरा time घुज़ा जाता है और Also मर चुका है टेहो और उसकी जो friendship थी ये 30 साल तक नहीं थी अगर फिर से friendship कर लेते तो इनकी timeline पर फरक पढ़ सकता था इसलिए इन दोनों ने कभी friendship नहीं रखी टेहो को जब पता जलता है कि ओल्ड सु मर चुका है उसके funeral पर वो आता है ये जो special fruits होते है ये उसे देता है ये जो fruits है ये orange और tangarine ये दोनों अलग-अलग fruits का combination है सुने ही उसे encourage किया था कि तुम्हें ये जो fruits है इसे grow करना चाहिए टेहो कहता है कि मैं तुम्हें advice ले ली थी इसके बाद मैं अमिर बन गया था ओल्सू की daughter फिर वहाँ थी है ये कहती है कि क्या आप टेहो हो ये पुछता है कि तुम्हें कैसे बता वो कहती है कि मेरे फादर ने कहा था कि उनकी funeral में सबसे last में आप ही यहाँ से जाओगे एक box टेहो को देती है और कहती है कि मेरे फादर ने मुझे देने के लिए आपको बोला था टेहो बीच पर आकर यह सब पढ़ता है इसमें जो सब होगा था time travel लेगरा यह सब लिखा होता है टेहो फिर योना से मिलने आता है उसे न्यूस बताता है कि ओल्सू मर्द चुका है योना यह सुनकर रोने लग जाती है वो कही थी है कि मुझे लगा था कि मैं उसे भूल चुकी होगी जो सब यह स्टोरी हुई है जो सुने उसे सब कुछ बता दिया है यह योना को बता देता है नेक सिन में टेहो अपने फार्म बे होता है और वो अकाउंट करने रह जाता है उसके दिमाग में आता है कि सू के पास तो दस गुलिया थी बाकी की एक गोली खा गई वो फिर सू के घर में आता है पुरा घर चानता है सू की जो रेकाड होती है उसमें उसने चुपा कर रखी होती है टेहो अब डिसाइड कर लेता है कि उसे अब सू को बचाना है यह गोली लेता है पर इसके बाद उसे सोना होता है पर इस सो नहीं पाता वो फिर बाहर आता है और वहाँ स्टेर के सुदी है यह वहाँ से जान बुचकर गिर जाता है यानि कि वो बेंश हो जाए और फिर से पास्ट में आ सके ये फिर यंग्सू से मिलनी के लिए वो हस्पिटल में आता है यंग्सू सिगरेट पी रहा होता है ये उसे चीन लेता है और फेक देता है उसे कहता है कि इतने irresponsible केसे हो सकते हो इतने चोटे से प्लेजर के लिए तुम अपनी राइफ क्यों बरबात कर रहे हो टेहो उसे पिल्स वेगरा इन सब चीजों के बारे में बोल देता है उसे ये भी कहे कर जाता है कि 10 साल तक हमारी friendship नहीं रहेगी पर मैं तुमारा वेट करूँगा ये यंग सू भी अब अपनी आदत छोड़ देता है टेहो जब फिर से future में आ जाता है तो वो घर के सामनी होता है वो सू को डूढने ही लग जाता है उसे कभी भी मिलने ही रहा होता इसे लगता है कि ये successful नहीं हुआ पर actual में old सू अभी भी जिन्दा है ये योना से मिलने के लिए जाता है योना पाक में होती है तो उसके लिए बहुत सारे बलून्स हो लेकर आता है उसके पास हो जाता है उससे कहता है कि कितने टाइम तक हम एक दूसरे से अलग थे इसके बाद ये दोनों एक दूसरे खुख करते हैं और यही यह movie खतम हो जाती है इस movie ने हमारे पास जो है इसे appreciate करना है और हमारी live जो है इस movie में अच्छी तरह किसी जीनी है यह हमें एक अच्छा message दिया है अगर आपको यह video अच्छा लगाओगा तो पुलिस इस video को like कर दीजिगा मैं बहुत सारी ऐसी movies लेकर आधे रहे तो तो पुलिस इस channel को subscribe पर दीजिए और bell notification आइकोन दबाना मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे एक नहीं movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप आपने आपका ख्याल रखिये